हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे bharvabhaigan ki sabji, वो भी कुछ नए और यूनिक तरीके से। ना ही इसमें मसाला भरने का झंझट है और ना ही मसाला बनाने का, और बहुत ही आसानी से हम bharvabhaigan ki sabji इस तरह से बना सकते हैं और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने baigan लिए हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर baigan ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर मैंने baigan लिए हैं। तो हमने यहाँ पर इस तरह से छोटे-छोटे baigan लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने काले baigan नहीं लिए हैं। तो यहाँ पर इस तरह से बैंगनी कलर के ही baigan लेने हैं। काले कलर के baigan भी आते हैं, वो हमें नहीं लेने हैं, वो कड़वे बनते हैं। तो पहले हम एक बर्तन में पानी ले लेंगे और बैंगनों को पहले एक बार धो लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बैंगनों को धो लिया है और फिर इस तरह से हम baigan में से चार फाँक कर देंगे। उसके बाद छोटे-छोटे से इस तरह से कट लगा देंगे। इस तरह से देखिए, बिल्कुल इस तरह से हमें पूरा नहीं काटना है, थोड़ा सा कट लगाना है जिसमें मसाला अच्छी तरह से समा जाए। और फिर इसको पानी में डालते जाना है। पानी में डालने से ये होगा कि हमारे baigan कड़वे नहीं बनेंगे। तो इस तरह से हम baigan काटेंगे और साथ में ही कढ़ाई चढ़ा देंगे, क्योंकि जल्दी से अगर सब्जी बनाएंगे तो कड़वी नहीं बनेगी और ज़्यादा देर तक पानी में डाला रखोगे तो सब्जी कड़वी बन जाएगी। तो इसी तरह से मैंने देखिए दो baigan तो काट लिए। इसी तरह से हमें बाकी सारे baigan भी इस तरह से काट लेने हैं और छोटे-छोटे से बीच में से इसमें से कट लगा देना है। पहले इसमें से चार फाँक कर लेनी है और फिर मैं छोटी-छोटी सी फाँक इसमें से छः कर लेनी है। तो इसी तरह से मैं सारे बैंगनों को काट कर तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर हम कढ़ाई को गैस पर चढ़ा देंगे और उसमें एक बड़ा चमचा ऑयल डालेंगे। तो कढ़ाई हमें लोहे की लेनी है। लोहे की कढ़ाई में ये baigan बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ऑयल हमारा गर्म हो गया है। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है जीरा और जीरे को हमें अच्छी तरह से चटकने देना है। ऑयल देखिए इसमें धुआं उठने लगा है, तभी मैंने इसमें जीरा डाला है। उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज। एक प्याज कटी हुई मीडियम साइज़ की मैंने इसमें डाली है। साथ ही में मैं इसमें पाँच छः कटी हुई हरी मिर्च डाल दूँगी। उसके बाद सात आठ ही मैं यहाँ पर लहसुन की छोटी छोटी कलियाँ इसमें डाल दूँगी।
और प्याज को हमें हल्का ब्राउन होने तक भून लेना है। उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च डाली है और एक चम्मच ही मैंने गरम मसाला और एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही में हम स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। और नमक डालने के बाद अच्छी तरह से मसालों को मिक्स करेंगे। उसके बाद मैं थोड़ा सा यहाँ पर पानी डालूँगी जिससे मसाले अच्छी तरह से पक जाएँ, बिल्कुल तेल ऊपर आ जाए। उसके बाद यहाँ पर मैं दो इसमें कटे हुए टमाटर डाल रही हूँ। इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट baigan की सब्ज़ी जो भरवा है उसका बढ़ जाएगा। उसके बाद इसको अच्छी तरह से हमें इस तरह से टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेना है, जिससे इसमें दिखाई ना दे। उसके बाद हमें यहाँ पर बैंगनों को इसमें डाल देना है। तो baigan डालने के बाद हमें इसमें इस तरह से मिला लेना है। यहाँ पर मसाला हमें इसमें भर के पहले से नहीं रखना है, इस तरह से ही इसमें मिला लेना है और बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे ये baigan. और फिर उसके बाद हमें यहाँ पर इसको ढककर पाँच मिनट के लिए ढक देना है और पाँच मिनट तक हमें इनको पका लेना है। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम साइज़ कर देना है। उसके बाद पाँच मिनट बाद हम इनको चेक कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे baigan में थोड़ी सी उबाल आ गई है। फिर हम इनको इस तरह से पलट देंगे और अच्छी तरह से पलटेंगे। इसमें बिल्कुल भी मसाले के बिना जैसे बनाते हो वैसे baigan नहीं बनेंगे, बहुत ही टेस्टी baigan बनेंगे। और फिर से हम इसको ढककर रख देंगे और पकने देंगे। और इसी तरह से धीमी आंच पर हमें इनको पकाते रहना है। तो ये देखिए लगभग पाँच मिनट बाद मैंने फिर से इनको पलट दिया है और बीच बीच में इसी तरह से हमें पलटते रहना है। तो ये देखिए baigan तो हमारे हो गए हैं, पर मुझे थोड़ा सा यहाँ पर खड़े baigan अच्छे नहीं लगते हैं, तो मैंने दो मिनट के लिए और पकाया है इनको। तो दो मिनट हमारे हो गए हैं। अब ये देखिए ये बनी है हमारी बहुत ही टेस्टी सी bharva baigan की सब्जी। एक एक खड़ा हुआ baigan साजा मिलेगा, बिल्कुल भी इसमें घुरा हुआ baigan नहीं है, सिर्फ ग्रेवी सी आपको दिखाई देगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इसका बढ़िया है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और जैसे मसाला भर के बनाते हैं तो थोड़े खड़े खड़े से baigan रखते हैं, वो अंदर से कच्चे निकलते हैं। ये बिल्कुल भी अंदर से कच्चे नहीं हैं, एकदम अंदर तक पके हुए baigan हैं और खाने में पूछिए मत, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट baigan की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। हम इसको एक बर्तन में अब निकाल लेते हैं। तो ये देखिए गर्मा गर्म baigan की सब्ज़ी बनकर हमारी तैयार है। इसको पूड़ी, पराठे या फिर रोटी किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगी। एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। जो baigan नहीं खाता वो भी बड़े ही चाव से इस सब्ज़ी को खाए। और इसमें ना ही मसाला भरने का झंझट है और ना ही कोई तामझाम, और बहुत ही जल्दी से बनकर ये तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट के साथ फ्रेंड दोस्तों को शेयर करना मत भूलना। और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लेना।
तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.